मांडर विधान सवा में हो रहे उपचुनाव को लेकर के मतदान की प्रक्रिया पूरी कर लिए गई है और हमारे साथ सिपी सिंग जी है जो राची विधान सवा के विधायक में है पुरुमंत्री रहे हैं सर क्या लग रहा है आपको क्या प्रिणाम देखिए जहां तक दोफर में मैंने जनकारी लिया और उसके पहले तीन दिन मैं मंदर विधान सवा के विभीन छेत्रों में गाउं गाउं जाने का काम किया है लोगों में भारी उत्साह देखने को मिला और भारती जनता पार्टी को जिताने के लिए उत्साह दिखा जो रिपोर्टिंग आई दोफर के अंदर तो उसके अंदर यह सुनिश्चित हो गया है कि भारतिय जन्ता पार्टी के उमिद्वार स्रीमति गंगोत्री कुजुर जी भारी मतों से विजय होंगे जो आप दावा कर रहे हैं और जिस तरीके से कॉंग्रेस के परत्यासी सिल्पी नहा तिर्की जो की बंदू तिर्की की बेटी है वह चुनाओ लड़ रही है और पूरा महागठवंधन भी दावा कर रहा है जीत का लेकिन जो आंकड़े अगर देखिएगा तो पिछले जो ती प्ल्टिकल सिनेरियों को देखने के बाद ही पता चलता है न साथी जंता ने जिस परकार से वोटिंग किया है ुसके हिसाब से पता चलता मैं कोई बैठ कर वहां भुढ तो दिलवा नहीं रहा था कोई सामने देख नहीं रहा था तो दावे सब करेंगे तो हमारे दावे में दम है बस सिता ही मैं कहना चाहूंगा चुकि सवाल इसलिए पूछ रहे हैं कि पिछले बार जब 2019 में जो चुना हुआ उसमें 28 में से ज्यादा तर जो सीटे हैं याने कि 26 सीटे उपिये के पास चली गई सुरक्षित सीटों की मैं बात कर रहा हूं मांडर भी सुरक्षित सीट है और जिस तरीके से पिछले कई दिन उने जिस विश्वास के साथ हमंत सोरण जी को जिताने का काम किया था वो विश्वास पर खारा नहीं उतरे इसी कारण हमारे अंसुचित जन जातियों में यह बात असपश्ट रूप से गया है यह सिर्फ दिखावे की बात करते हैं लेकिन आदिवासियों की भलाई की बात सिर्फ और सिर्फ भारती जनता पाटी करती है इसलिए आदिवासी अब इतने हैं भोले-भाले मुर्ख नहीं रह गये अब वो भी राहिनितिक रूप से समझदार हो गये हैं और इसलिए मैं कहना चाह रहा हूं कि भारती जनता पाटी पर उन्हें विश्वास है कि भारती जनता पाटी ही चुनाओं में विजय होगी इसलिए भारती जनता पाटी को ही भोड देना है न कि जेमेम कांग्रेस को देना है वैसे इस्थिति में जो आज की आपको पसंद करने वाला हो या फिर आपकी आलोचना करने वाला हो एक आखरी सवाल ले है कि जिस तरीके से कई मुद्दों को आधार बना करके मुखमंत्री हेमन सुरेन और उनकी पार्टी यहां तक पूरे यूपिये पे जो परसेप्शन तयार करने की कोशिस की गई आपकी पार्टी के तरब से कि भ्रहष्टाचार को ले करके खास करके तो क्या यह जो मांडर का उप्चुनाओ का जो परिनाम आएगा 26 तारी को अगर यूपिये के फेवर में अगर आपका दावा फेल हो जाता है और ठीक उसके उलट रिजल्ट आता है तो आप लोगे मानेंगे क कोई मुद्दा नहीं रहा मांडर के पहली बार तो दावा फेल होगा नहीं भरते जंता पाटी चुनाओं जीतेगे लेकिन जिस तरह से आप बोल रहे हैं उस बात को मान भी लिया जाए तो सभावी के रूप से बात तो आएगी नहीं कि भाई तब भरष्ट चार कोई कि यह जेमेम कांग्रेश आदिवासियों का सोसन करती है आदिवासियों को ठगने का काम करती है भारतिये जंता पाटी एक ऐसी पाटी है जो आदिवासियों को आगे बढ़ाने का काम करती है इसलिए आपने देखा होगा कि आज देश की राष्टपती एक आदिवासी महिल होने जा रही है इसके पहले अनुसुचित जाती का देश का प्रधान मंत्रे था तो भारती जन्ता पाटी एक ऐसी पाटी है जो नीचे से उठकर आए हुए लोगों को देश के सरवच अस्थान पर पहुंचाने का काम करते हैं शुक्रिया सर बाच्षित करने के लिए आप सीपी सिंग जी को सुन रहे थे जो यह दावा कर रहे हैं कि आज से ठीक तीन दिन के बाद जब मांडर बिधान सवा उप्चुनाओं का परिनाम आएगा तो वो भाचपा के पक्ष में आएगा शुक्रिया दॉक्तर बनने का है सपना मगर सही गाइडन्स की है कमी तो आएं बायोम राची में सिर्फ मेडिकल की तयारी के लिए एक बहतरीन संस्थान नीट और एम्स की तयारी के लिए संग 2001 से मेडिकल प्रिपरेशन के लिए सबका भरोसे मन्द संस्थान बायोम इनु एवं नगर तोली राची